नमस्कार, तो ALLEXAM की ऑडियो रेडियो सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। ALLEXAM की इस ऑडियो रेडियो सीरीज़ में आपको पता है कि हम सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस ही करते हैं, आपको स्क्रीन की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे आप रेडियो में सुन सकते हैं, आप यहाँ पर सुनकर अपना रिवीजन जो है वो कर सकते हैं। तो आज इससे पहले हम जनवरी के करंट अफेयर डिस्कस कर चुके हैं, फरवरी के एक पार्ट करंट अफेयर का डिस्कस हो चुका है, IMPORTANT GK के अलग अलग सेट डिस्कस हो चुके हैं। आज के सेट में हम कुछ ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो क्वेश्चंस तो आपने कभी ना कभी पर पढ़े होते हैं, परंतु exam जैसे ही नज़दीक आता है आप उन क्वेश्चंस को नहीं रिवाइज कर पाते। और exam में जब क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन तो आपने पढ़ा होता है, परंतु आंसर आप गलत टिक कर कर आ जाते हैं। तो वैसे ही क्वेश्चंस को आज रिवाइज करेंगे। क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि शीतकालीन ओलंपिक खेल जो था वो किस वर्ष आरंभ जो था वो हुए थे। तो जो विंटर ओलंपिक गेम्स जो थी वो 1924 में जो था वो आरंभ हुई थी। कोई अगला क्वेश्चन है आपके पास, पूछ लेते हैं कि कबड्डी में जो है वो प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो कबड्डी जो खेल है उसमें प्रत्येक साइड जो है वो सात खिलाड़ी जो है वो होते हैं। ये आपने ध्यान रखना है कि सात खिलाड़ी जो है वो प्रत्येक साइड जो है वो होते हैं। अगर मैं एक ही बारी में सारे खेलों के खिलाड़ी आपको बता दूंगा ना तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और हौच पौच सा काम हो जाएगा, इसलिए हम रेयर रेयर डिस्कस करेंगे ताकि exam में आपको हेल्प मिल सके। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं कि ओलंपिक म्यूजियम जो था वो कहाँ स्थित है। एक ओलंपिक म्यूजियम भी होता है, तो ओलंपिक म्यूजियम जो है वो स्विट्जरलैंड में स्थित है, स्विट्जरलैंड के लोसाने में ये स्थित है। भारत का राष्ट्रीय खेल आपको पता है हॉकी है। इसी तरह एक खेल होता है जिसको गोल्फ कहते हैं। तो गोल्फ खेल में पूछ लेते हैं कि गेंद का वजन कितना होता है। गेंद का वजन यहाँ पर 1.5 औंस जो है वो होता है। 1.5 औंस आपने ध्यान रखना है साथ में कि ये होता है। और एक खिलाड़ी हैं गोल्फ के साथ ये जुड़े हुए हैं और इनके बारे में ना अलाइड सर्विसेज में पहले पहले बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो जैसे कि टाइगर वुड्स इनका नाम है, टाइगर वुड्स जो है वो गोल्फ के साथ जुड़े हुए हैं। पूछा जाता है कि किस खेल के साथ जुड़े हुए हैं और किस देश से ये हैं। तो गोल्फ खेल के साथ जुड़े हुए हैं और यूएसए से जो है ये संबंधित हैं, तो ये ध्यान रखें। और अगले क्वेश्चन में बोलते हैं कि बनाना किक, बनाना किक एक टर्म होती है जो खेल में यूज़ की जाती है, तो कौन सी खेल में ये यूज़ की जाती है। बनाना किक जो है वो फुटबॉल में जो है वो इस्तेमाल होने वाली टर्म है, किसमें, फुटबॉल में ये इस्तेमाल होती है। एक इसी तरह की टर्म होती है। और स्टेन हैथ, स्टेन हैथ टर्म जो है ये किस खेल से संबंधित है, ये वर्ड जो है ये कुश्ती से संबंधित है, ये आपने ध्यान रखना है कि कुश्ती से जो है वो संबंधित है। और एक है बुल्स आई, बुल्स आई, आई से पता चल रहा है आपको कि कोई निशानेबाजी की होगी, तो आई से ध्यान रखना है कि निशानेबाजी की जो है ये एक टर्म है, निशानेबाजी में ये इस्तेमाल होती है। और ग्राउंड स्ट्रोक्स, ग्राउंड स्ट्रोक्स जो है वो टेबल टेनिस से संबंधित है। तो ये हमने बहुत सारी टर्म इस्तेमाल जो होती हैं अलग अलग खेलों में वो जान ली।
अब एक खेल है जिसका नाम है पोलो। पोलो खेल में बोलते हैं कि प्रत्येक पक्ष में जो है वो कितने खिलाड़ी होते हैं। तो पोलो में प्रत्येक साइड जो है वो चार खिलाड़ी होते हैं। कितने? चार खिलाड़ी जो है वो प्रत्येक साइड होते हैं। अब एक खेल ऐसी है जिसको प्रारंभ करने का जो तरीका होता है उसको गैम्बिट कहा जाता है। गैम्बिट किस किस तरीके खेल के प्रारंभ करने के तरीकों को कहा जाता है? तो चेस जो होती है, शतरंज जो होती है, उसके शुरू करने के तरीके को गैम्बिट जो है वो कहा जाता है। ये आप ध्यान रखें। और आपने साथ में ध्यान रखना है कि जो चाइना कप है, चाइना कप जो है वो किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? तो ये जिम्नास्टिक जिम्नास्टिक के साथ जो है वो जुड़ा हुआ है चाइना कप। एशियाई खेलों के बारे में भी एक आध क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो एशियाई खेलों के बारे में क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि एशियाई खेलों का जो प्रतीक है, इनका जो सिंबल है वो क्या है? इनका जो सिंबल है ना वो है क्या? चमकता हुआ सूरज, शाइनिंग सन आप कह लीजिए, ये इनका सिंबल है। आपने ध्यान रखना है कि एशियन कंट्रीज़ भी हैं। एशियन कंट्रीज़ की स्थापना कब हुई थी, एशियन ग्रुप की स्थापना कब हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, आपका रिवीजन हो जाएगा। पिछले कल ही हमने ये इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन में डिस्कस किया था। अगला खेल जानिए कि अगले क्वेश्चन जानिए, बोलते हैं वॉलीबॉल जो है ना, वॉलीबॉल खेल ये पहले एशियाई खेलों में नहीं हुआ करता था। इसको एशियाई खेलों में कब जो था वो शामिल किया गया था? 1958 में शामिल किया गया था। अब आपने कहीं कहीं ना कहीं पर ज़रूर इस तरह के क्वेश्चन पढ़े होंगे कि एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह क्या है, परंतु याद नहीं रहते, तो चमकता हुआ सूरज ये ज़रूर ध्यान रखें। और ओलंपिक खेल जो है ना, ये कितने टाइम के बाद होते हैं? चार वर्षों के बाद होते हैं। ये भी पता होना चाहिए आपको कि कितने वर्षों के बाद होते हैं। चार वर्षों के बाद होते हैं। एक खेल है जिसका दूसरा नाम जो है वो सॉकर भी है। सॉकर किस खेल का दूसरा नाम है? तो सॉकर जो है ये फुटबॉल का दूसरा नाम है। फुटबॉल का दूसरा नाम सॉकर है, ये आपने ध्यान रखना है। भारत में ना टेबल टेनिस को लेकर पहले कोई एसोसिएशन नहीं होती थी। ये एसोसिएशन कब बनी थी? ये एसोसिएशन 1938 में जो था वो बनी थी। एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में कि फ्लाइंग सिख किसको कहते हैं? तो फ्लाइंग सिख के नाम से जो है वो मिल्खा सिंह को जाना जाता है। किसको? मिल्खा सिंह को जाना जाता है। तो ये आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जान लिए, खेलों से जुड़े हुए हैं, जो खेलों के बारे में एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। और इस तरह के क्वेश्चन थोड़े से और भी हैं, जैसे कि पृथ्वी का जो एकमात्र नेचुरल सैटेलाइट है वो कौन सा है? हम तो बहुत सारे सैटेलाइट यहाँ से आर्टिफिशियल वे में लॉन्च करते रहते हैं, परंतु एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसको प्राकृतिक उपग्रह कहते हैं, वो कौन सा है? वो है चंद्रमा। चंद्रमा सैटेलाइट आपने ध्यान रखना है। उसी तरह जमा जापान पर जो परमाणु बम गिराया गया था वो कब गिराया गया था? वो 1945 में गिराया गया था। 1945 में जो था वो गिराया गया था। और अपने साथ में ध्यान रखना है कि यहाँ से हिरोशिमा और नागासाकी ये जापान में स्थित हैं, यहाँ पर बम गिराए गए थे और 6 और 9 अगस्त को जो था ये गिराए गए थे। 6 अगस्त को हिरोशिमा में गिराया गया था, 9 अगस्त को नागासाकी में गिराया गया था। ये जापान में स्थित है। और भारत का जो पहला राष्ट्रीय उद्यान था वो कौन था और कहाँ पर था? भारत का सबसे पहला जो राष्ट्रीय उद्यान था वो था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जिसको जो जो उत्तराखंड में स्थित है। वहीं से क्वेश्चन बन जाएगा कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का पुराना नाम क्या था? इसका पुराना नाम जो था वो हेली नेशनल पार्क था। क्या था? हेली नेशनल पार्क था। और देखो भारत का जो नेशनल बर्ड है वो क्या है? पिकॉक है। पिकॉक यहाँ का नेशनल बर्ड है। आपने ध्यान रखना है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी। इंडिया को जो नेशनल कैलेंडर है वो किसके ऊपर बेस्ड है? वो साका ईरा के ऊपर बेस्ड है। और साका ईरा जो था वो किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? ये आपने कमेंट करके बताना है कि किसके द्वारा जो था ये इंट्रोड्यूस किया गया था। अभिज्ञान शकुंतलम नामक एक ग्रंथ है, ये किसने लिखा था? ये इसके रचयिता कौन थे? तो कालिदास जो था वो इसके रचयिता थे। सूफी सेक्ट बोलते हैं किस धर्म से संबंधित है? तो सूफी जो है वो इस्लाम धर्म से संबंधित है। इस्लाम धर्म से ये संबंधित है, ये ज़रूर ध्यान रखें। और बोलते हैं कि किसी ने, किसने जो था वो गुरु ग्रंथ साहिब कंपाइल किया था? तो गुरु अर्जुन देव जी के द्वारा जो था ये कंपाइल किया गया था। गुरु अर्जुन देव जी आप ध्यान रखें। और तुलसीदास बोलते हैं किसके कंटेम्प्रेरी थे? तुलसीदास जो था वो अकबर के कंटेम्प्रेरी जो है वो रह चुके हैं। इसी तरह से पूछ लेते हैं कि एस्ट्रॉयड बेल्ट जो है वो कौन कौन से प्लेनेट के बीच में आती है? तो ये मार्स और जुपिटर के बीच में जो है वो आती है। एक एक डिजीज़ है, बोलते हैं एस्टिग्मेटिज्म। एस्टिग्मेटिज्म जो है ये कौन सी किससे संबंधित डिजीज़ है? तो ये आंखों से संबंधित डिजीज़ है। ब्लड क्लॉटिंग के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि ब्लड क्लॉटिंग जो है वो विटामिन के विटामिन के की डेफिशिएंसी से जो है वो होती है। और स्टडी ऑफ कैंसर को लेकर थोड़ा सा डाउट हुआ था, तो ध्यान रखना है कि स्टडी ऑफ कैंसर को ऑन्कोलॉजी जो है वो कहा जाता है। O N C O L O G Y oncology जो है इसको कहा जाता है। और आपने साथ में ध्यान रखना है कि जो रेबीज़ का वैक्सीन था उसकी खोज किसके द्वारा की गई थी। तो रेबीज़ की, रेबीज़ का जो वैक्सीन था ना, रेबीज़ का जो वैक्सीन था उसकी खोज जो था वो किसके द्वारा की गई थी? लुइस पेस्चर, लुइस पेस्चर के द्वारा जो था वो उसकी खोज की गई थी। उनका नाम ध्यान रखें। और पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा जो था वो की गई थी। तो ये पता होना चाहिए अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किसकी खोज की गई थी। और फादर ऑफ जेनेटिक किसको कहा जाता है? जेनेटिक्स जो होते हैं उसका फादर जॉर्ज मेंडल को कहा जाता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए जो आपने रिवाइज किए यहाँ से, इनको ध्यान रखना और कमेंट करके जो आपने क्वेश्चन का आंसर बताना है वो ये बताना है कि एटमॉस्फेयर की जो सबसे लोअर मोस्ट लेयर है वो कौन सी है। Lower most layer of atmosphere, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all, that's all for today. Thank you, thank you very much for listening it very patiently.